दोस्तों क्या होगा अगर हम 2022 में बनी तीजोरी और सन 1930 में बनी तीजोरी को हाइडरोलिक प्रेस के नीचे रख देंगे ये तो हम सभी को पताईए कि हाइडरोलिक प्रेस कितना ज्यादा पावर्फुल होता है लेकिन नई और पुरानी इन दोनों में से कौन सी तीजोरी हाइडरोलिक प्रेस के नीचे टिक पाईगी चलिए देखते हैं सबसे पहले 2022 में बने तीजोरी को हाइडरोलिक प्रेस के नीचे रखते हैं और दोस्तों इस तीजोरी को तोड़ने के लिए तो हाइडरोलिक प्रेस को भी 45 टन का वजन लगाना पड़ा